अगर आप अपना bathroom बनवा रहे हैं या उसको रेनोवेट करवा रहे हैं तो आपने इंटरनेट पर जाकर 100% इमेजेस सर्च करी होंगी कि bathroom को अच्छा कैसे बनाया जाए। हो सकता है आपने उसमें टाइल्स देखी हो, फिटिंग्स देखी हो, कलर कॉम्बिनेशन देखे हो और ऐसी तमाम चीज़ें आपने सर्च जरूर करी होंगी कि bathroom को अपना अच्छा कैसे बनाया जाए। लेकिन इंटीरियर डिजाइनिंग की कमाल की टिप आपको बता देता हूँ। इंटीरियर डिजाइनिंग 50% सिर्फ और सिर्फ लाइट पे बेस्ड होता है, यानी अगर आपने लाइटिंग अच्छी कर दी तो 50% काम तो आपका वैसे ही हो गया। और आज के इस वीडियो हम देखने जा रहे हैं कि भाई bathroom की लाइटिंग कैसे करी जाए ताकि आपका जो कॉमन bathroom है वो एकदम 5 स्टार 7 स्टार जैसा लग्जरी bathroom दिखने लग जाए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है abhinav chauhan और आप देख रहे हैं 91homes, जहां पर हम interior से रिलेटेड कमाल की बातें करते रहते हैं। तो अगर आपको ऐसी चीजों में इंटरेस्ट है या आप अपना घर को सुंदर बनाना चाहते हो तो आपको ये चैनल जरूर सब्सक्राइब करना चाहिए। आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि भाई bathroom में लाइटिंग कैसे की जाए। आज हम देखेंगे कि bathroom में कौन सी लाइट लगवाई जाए, कहां कहां पर लगवाई जाए, किस तरह की लगवाई जाए, उनका कलर क्या होना चाहिए, उनका वॉट क्या होना चाहिए और लाइटिंग में ऐसे कौन सी मिस्टेक्स हैं जो अक्सर हम कर दिया करते हैं जो आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। यानी आज की वीडियो के बाद आपको हर एक चीज़ पता चल जाएगी जिससे आपका bathroom सुंदर बन सके लाइटों के बेस पर। आगे बढ़ने से पहले अगर आप अपने घर में कोई interior design करवाना चाहते हैं किसी प्रोफेशनल से तो हम उसमें आपकी मदद कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है, व्हाट्सएप का लिंक है, उस पर बस क्लिक करना है। आपकी बात सीधे हमारी टीम से होगी और हम आपका पूरा घर interior design करके दे सकते हैं, वो भी सबसे अच्छे दाम में। तो चलिए अब वीडियो को करते हैं शुरू। लाइटों की अगर बात की जाए तो लाइटों को कई श्रेणियों में बांटा जा सकता है, जैसे recess light, ambient light, accent light, spot light, wall washer वगैरह वगैरह। लेकिन अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो मैं मान के चल रहा हूं कि आपको लाइटिंग के बारे में कुछ भी नहीं पता है और आपको पूरी तरह समझाने की जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ मेरी है। इसी वजह से इस तरह की कोई भी टेक्निकल भाषा का प्रयोग इस वीडियो में नहीं किया जाएगा। हम कुछ सिंपल टर्म्स रखेंगे और सिंपल टर्म्स के आधार पर आपको ये पूरी वीडियो में चीजें समझाई जाएंगी। तो मैं तीन सिंपल टर्म्स आपको बता देता हूं, बस वो तीन आपको याद रखनी है। सबसे पहले हम कहेंगे जनरल लाइटिंग। जनरल लाइटिंग उस लाइट को कहेंगे जो आपके पूरे bathroom में रोशनी फैलाने के काम आएगी। उसका कोई पर्टिकुलर टास्क नहीं होता, उसका सिर्फ एक ही काम होता है कि आपको पूरी bathroom में रोशनी भर दे ताकि आप जो भी वहां काम करने जा रहे हैं उसको अच्छे से कर सकें। इस जनरल लाइट में पैनल लाइट और कोब लाइट आती हैं, दोनों कैसे दिखती हैं आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। इन दोनों को हम जनरल लाइट कह के ही रेफर करेंगे। जनरल लाइटिंग के बाद आती है इनविजिबल लाइट। इनविजिबल लाइट की खासियत यह है कि वहां पर आपको रोशनी तो दिख रही होती है, लेकिन रोशनी कहां से आ रही है उसका जो सोर्स है वो आपको नहीं दिख रहा होता। जैसे आपने अपने घर में कोव लाइट देखी होगी तो कोव लाइट में क्या होता है, जैसा आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा कि वहां पे आपको रोशनी तो दिख रही होती है, लेकिन वो रोशनी जिस सोर्स से आ रही है वो सोर्स अंदर छुपा दिया जाता है, यानी वो आपको नहीं दिखता। और तीसरी और आखिरी होती है डेकोरेटिव लाइट। डेकोरेटिव लाइट नाम से पता चल रहा है, उनका एक ही मकसद होता है कि आपका जो एरिया है उसकी खूबसूरती बढ़ा देने का। वो अपने आप में इतनी सुंदर होती है कि उसको अगर हमने कहीं लगा दिया तो वो अपने आप एक हाईलाइटर की तरह भी काम करती हैं, जैसे लैंप्स होते हैं जो आप स्क्रीन पर देख ही पा रहे होंगे। शुरुआत करते हैं जनरल लाइट से, जो आपके पूरे bathroom में रोशनी फैलाने के काम आएंगी। मैंने कहा था कि इसमें दो लाइटें आती हैं, पैनल लाइट और कोब लाइट। दोनों की फोटो आप देख पा रहे होंगे। एक चीज का ध्यान रखो, आपको bathroom में कभी भी पैनल लाइट्स का इस्तेमाल नहीं करना है।
इनफैक्ट 95 परसेंट भारतीय घरों में पैनल लाइट ही लगी होती है bathroom में भी, क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि भाई बीच में एक लाइट टांग दी, वो पूरे bathroom में रोशनी फैला देगी और आपका काम हो गया। नहीं, ऐसा नहीं होता है। तो पहली चीज़ तो आप ये जान लो कि आपको पैनल लाइट bathroom में इस्तेमाल नहीं करनी है, आपको करनी है कोब लाइट का इस्तेमाल। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, उसका लॉजिक आपको समझा देता हूँ। तो पैनल लाइट में होता है क्या कि जब भी हम उसको वहाँ लगाते हैं तो किसी एक पर्टिकुलर पर रोशनी ना डाल के वो पूरे एरिया में रोशनी को फैला देते हैं। उनका जो रोशनी का एंगल होता है वो होता है 120 डिग्री, यानी जहाँ आपने उसको लगाया वहाँ से रोशनी निकलती है 120 डिग्री पर, जो bathroom के लिए उतनी अच्छी नहीं रहती। आपको यूज़ करनी है कोब लाइट। कोब लाइट की खासियत यह है कि वो 40 डिग्री के एंगल पर नीचे की तरफ रोशनी फेंकती है, यानी जिस भी चीज़ के ऊपर आपने उसको लगा दिया उसकी खूबसूरती वो बढ़ा देती है, क्योंकि जो रोशनी आती है उसके ऊपर उस वजह से वो जो फिक्सर है या जो फिटिंग है वो ज़्यादा चमकती है। इसी चीज़ का फायदा हम bathroom में उठाएंगे, कैसे उठाएंगे वो आपको आगे पता चली जाएगा। सबसे पहले आपको खड़े होना है अपने wash basin के पास, देखना है उसका जो सेंटर होल है वो कहाँ पर आ रहा है, उसके बिल्कुल ऊपर की तरफ सबसे पहली कोब लाइट डलेगी। उसके बाद आपको खड़े होना है अपनी सीट के आगे, देखना है डब्ल्यू सी का जो बीच का छेद होता है जहाँ पानी भरा रहता है वो कहाँ पर आ रहा है, उसके बिल्कुल ऊपर की तरफ अगली सी ओ बी लाइट होगी, कोब लाइट। उसके बाद जाना है आपको शॉवर एरिया में, शॉवर जहाँ निकला होगा जहाँ आप खड़े होकर नहाते होंगे उसके बिल्कुल ऊपर देखना है और वहां होगी आपकी तीसरी कोब लाइट। अब यहाँ पर इसका फायदा ये होगा कि bathroom में तीन चीजें हैं जिसमें आपने पैसा खर्च किया होगा। सबसे पहले आपकी टॉयलेट सीट, फिर आपका wash basin, फिर आपकी शॉवर की जो भी फिटिंग्स हैं। उसके ऊपर जब हमने कोब लाइट लगा दी और जब 40 डिग्री के एंगल पर उसके ऊपर रोशनी पड़ेगी तो मान के चलिए कि आपको जो bathroom है 50% तो ऐसी हाईलाइट हो जाएगा, अगर आप उसमें और कुछ ना भी करें तो भी। ये चीज़ अगर आप और रिलेट करना चाहते हैं तो अगर आप कभी भी 5 स्टार या 7 स्टार होटलों में गए हों, वहाँ के bathroom में जाइएगा और देखिएगा वहाँ कौन सी लाइट लगी होती है। वहाँ लगी होती है कोब लाइट, और बिल्कुल इसी तरह से जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। अब जब कोब लाइट की आपने जो पोजीशन है वो सेट कर दी, इसके बाद आपको दो नई समस्याओं से रूबरू होना पड़ेगा जो कोब लाइट की वजह से पैदा होंगी। सबसे पहली समस्या ये होगी कि जब भी आपने सेंटर होल देख के ऊपर की तरफ, अ, प्लेस करा कोब लाइट को, तो इनके जो होल्स हैं या जो जहां आप शॉवर में खड़े होंगे ये थोड़ा आगे पीछे हो सकते हैं। तो आपको करना कुछ नहीं है, देखना है कि वो कितना आगे पीछे है और उन सबको ले आना एक स्ट्रेट लाइन में। ये चीज़ समझ नहीं आ रही है तो कोई बात नहीं, मेरे साइड में जो मैंने विजुअल्स डाल रखे हैं उनके अकॉर्डिंग समझिए कि कैसे आपको एक सीधी लाइन में इनको ले आना है। उस वजह से हो सकता है कि जैसे मैंने आपको कहा था सेंटर होल के बिल्कुल ऊपर लगनी चाहिए, उसे थोड़ा आगे पीछे हो, कोई दिक्कत नहीं है, उसकी रोशनी फिर भी बिल्कुल फोकस आएगी आपके फिक्चर के ऊपर। लेकिन ये सब एक स्ट्रेट लाइन में रहने जरूरी है, थोड़े आगे पीछे रहे तो देखने में थोड़ा और लगता है। दूसरी जो दिक्कत आपको लगेगी वो ये कि क्योंकि हमने इनको फिटिंग्स के अकॉर्डिंग एक तरफ लगाया है तो एक तरफ की दीवार के तो ये पास हो गए, लेकिन जो दूसरी तरफ की दीवार है वहां से लाइट्स हो जाएंगी दूर, तो आपकी जो छत की सिमेट्री है, जो आपकी सीलिंग की सिमेट्री, वो थोड़ी बिगड़ी हुई आपको दिखाई देगी। उसके लिए आपको क्या करना है आप वो सुनिए। जहां पर भी ये तीनों कोब लाइट लगाई हैं, इनके बिल्कुल सामने आपको तीन कोब लाइट और डाल देनी है जो इनके एक सिमेट्री में डाल देगी। यानी अगर एक कोब लाइट इधर लगी हुई है तो बिल्कुल उसके सामने दूसरी कोब लाइट भी डाल दीजिए, ठीक दीवार से उतनी ही दूरी पर जितनी ये वाली कोब लाइट आपने डाली है। चलिए अब आप लाइट की पोजीशनिंग भी समझ गए। अब देखते हैं आपको कौन सा कलर इसमें यूज करना चाहिए।
कलर के लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो ऐसे बनाई हुई है जहाँ पे मैंने पूरा बताया कि भाई कूल वाइट, वार्म वाइट और नेचुरल वाइट के क्या क्या फायदा और क्या क्या नुकसान है। लेकिन अगर हम bathroom की पर्टिकुलर बात करने जा रहे हैं तो मेरे हिसाब से आपको वहाँ पे हमेशा नेचुरल वाइट लाइट यानी 4000 टू 5000 केल्विन की लाइट ही डालनी चाहिए। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ उसका लॉजिक आपसे समझा देता हूँ। तो हमने तीन तरह की लाइटें देखी हुई हैं, कूल वाइट, नेचुरल वाइट और वार्म वाइट। अब मान के चलिए आपने नेचुरल की जगह कूल वाइट लगा दी, ठीक है लगा दी। अब जब सुबह 6-7 बजे आप उठेंगे, बिल्कुल आप नींद में हैं, आप bathroom में जाना चाहेंगे, जैसे आप कूल वाइट लाइट को ऑन करेंगे, एकदम सफ़ेद रोशनी जैसी आपकी आंखों पर जाएगी, एकदम से आपके दिमाग को झटका लगेगा और आपकी नींद एकदम से खुलेगी। हाँ, हम सब चाहते हैं कि हमारी नींद सुबह सुबह खुल जाए, लेकिन झटके में खुलना कभी भी रिकमेंडेड नहीं होता, इसलिए मैं bathroom में कभी भी कूल वाइट लाइट को रिकमेंड नहीं करता। अब इसके बाद आती है warm white light. Warm white light के मैं इतना खिलाफ नहीं हूँ, वो फिर भी आप bathroom में लगा सकते हैं अगर आपको ज़्यादा अच्छी लगती है तो, लेकिन पर्सनली विजुअली मुझे वो थोड़ी उतनी अपीलिंग नहीं लगती है, इसलिए वार्म वाइट को भी मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ। और मैं आता हूँ नेचुरल वाइट लाइट पर, जो बिल्कुल बीच की होती है। सुबह जब आप जाएंगे वो थोड़ा सा आपको उठा भी देगी, लेकिन थोड़ा आपको रिलैक्स भी करके रखेगी। इसके बारे में और ज़्यादा जाना है तो मैंने एक सेपरेट वीडियो बिल्कुल बनाई हुई है इन तीनों लाइटों के बारे में, आप वो भी देख सकते हैं और आप समझ जाएंगे मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ। चलिए अब आपने लाइट का कलर भी समझ लिया, अब देखते हैं आपको कितनी वॉट की लाइट डालनी चाहिए। इसके लिए एक सिंपल सा रूल बता देता हूँ। आप देखिए आपका bathroom कितने स्क्वायर फीट का है और स्क्वायर फीट को 0.6 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो फिगर आपके सामने आएगा आपको उतने वॉट की लाइट अपने bathroom में डालनी है। चलो एक एग्जांपल समझते हैं। मान लीजिए मेरा bathroom 10 फीट बाय 5 फीट का है, यानी वो हो गया टोटल 50 स्क्वायर फीट का। 50 इंटू 0.6 हुआ 30, यानी मुझे bathroom में 30 वॉट की लाइट चाहिए होगी। अब अभी तक प्लान के अकॉर्डिंग मैं 6 कोब लाइट डालने वाला हूं, तो यानी 30 डिवाइडेड बाय 6, आंसर क्या आया 5, यानी एक कोब लाइट मुझे लेनी है 5 वॉट की, ताकि पूरे रो-, bathroom में अच्छे से रोशनी भी रहे और जहां रहनी चाहिए बिल्कुल वहीं रहे। यहां पर आपका जनरल लाइट होती है खत्म, लेकिन अभी भी हो सकता है कुछ लोगों जिनका bathroom बहुत ही छोटा हो, जिनकी एक लाइन में सारी चीजें नहीं आ रही, तो जाहिर सी बात है 6 लाइट नहीं लगा पाएंगे। छोटे bathroom में अधिकतर ये चीज़ें थोड़ी आगे पीछे कर दी जाती हैं, लेकिन ध्यान आपको रखना है कि आपको यही रूल फॉलो करना है। जहां जहां फिटिंग्स आई हुई हैं उनके ऊपर कोब लाइट लगाइए और उनको सिमेट्री में डालने के लिए एक या दो लाइट और ऐड कर दीजिए। तो आपका अगर छोटा bathroom भी है तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपके लिए भी सारे रूल सेम ही रहेंगे। अब आते हैं इनविजिबल लाइट पर, जो आपकी जो लाइटिंग है उसमें एक और डायमेंशन ऐड करेंगी। उसके लिए 3-4 जगह है जहां पर वो आप ऐड कर सकते हैं। वो क्या होती है वो मैं एक एक करके आपको सारी बताता हूँ। सबसे पहली जगह जहां पर आप इनविजिबल लाइट का इस्तेमाल कर सकते हैं वो है आपके मिरर के बिल्कुल पीछे, जो आप wash basin के पास लगाते हैं मिरर, उसके बिल्कुल पीछे इस तरह की लाइट डाली है जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, और जैसे वो जलेगी देखने में बहुत ही खूबसूरत लगेगी। अभी कैसे डालनी है वो थोड़ी टेक्निकल चीज़ है, मैं हल्की से आपको बता देता हूँ, उसके लिए कभी एक पूरी सेपरेट वीडियो बनाएंगे। तो आपको करना कुछ नहीं है, जहां भी आपका मिरर हो, मिरर से थोड़ा छोटे साइज का आपको एक फर्मा कटवाना है। फर्मे का मतलब होता है एक प्लाई लीजिए या फिर एच डी एच एम आर ले लीजिए, जो भी आपका मिरर का साइज और शेप रहने वाली है उसे थोड़ा छोटा कटवाइए, उसको दीवार पे करवा दीजिए फिक्स। अब उसके साइड में एक जगह बनेगी, उस जगह में आपको चिपका देनी है अपनी एलईडी स्ट्रिप लाइट और उसके ऊपर आपको शीशा कर देना है फिक्स। अब जब वो जलेगा तो कुछ इस तरह का लुक देगा जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। ये सेम काम करने के तीन चार तरीके और हैं, डिपेंडिंग कि आपके शीशे का साइज क्या है, शेप क्या है। तो हो सकता है आपको कारपेंटर कुछ और रिकमेंड करे तो उसकी सुन लेना, ये बड़ी आसान सी चीज़ है, कोई भी कारपेंटर आसानी से कर देता है। वो भले ये मेथड फॉलो ना करे लेकिन इफेक्ट उससे कह देना ऐसा ही आना चाहिए। दूसरी जगह जहां आप इस तरह की इनविजिबल लाइट का प्रयोग कर सकते हैं वो है आपकी नीशेस में। अब नीशेस क्या होती है वो स्क्रीन पर देखिए और समझिए। सबसे पहले नीश आपकी बन सकती है डब्ल्यू सी के बिल्कुल ऊपर। अगर आपने खासकर वॉल हंग सीट लगवाई है तो उसके ऊपर एक स्पेस बच जाता है लगभग चार से पाँच इंची का। उस स्पेस में आप आराम से इस तरह की स्टोरेज बनवा सकते हैं। अब जब ये स्टोरेज बनवाएं तो बीच में, सॉरी बीच में नहीं, नीचे की तरफ यानी, अ, डब्ल्यू सी के जस्ट ऊपर एक आला छोड़ देना, मतलब हिंदी में आला कहते हैं, अब आपके वहाँ क्या बोलते हैं पता नहीं, जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो। और उस आले में पीछे की तरफ एक झिरी कटवाना और उसके अंदर आपको ऐड करवा देनी है प्रोफाइल लाइट। अगर मेरे पास कोई फोटो होगी मैं तो मैं ओरिजिनल साइट की यहाँ फोटो जरूर डालूंगा। अब जब वो लाइट जलेगी तो देखने में बहुत खूबसूरत लगेगी और आपके bathroom में चार चांद आराम से लग जाएंगे। दूसरी निशा बनवा सकते हैं अपने बाथिंग एरिया में। बाथिंग एरिया में अगर एक तरफ की वॉल की मोटाई नौ इंच है तो वहाँ पर आप आराम से इस तरह का स्पेस निकलवा सकते हैं। इस तरह का स्पेस जब निकलवाएं तो हर तरफ ग्रेनाइट से उसको पहले कवर करवाइए। ग्रेनाइट में पीछे की तरफ ऊपर एक दोबारा से जगह छोड़िए और वहाँ पर ऐड करवा दीजिए प्रोफाइल लाइट। मैं बार बार यहाँ पे प्रोफाइल लाइट ही रिकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि ये सारी लाइटें थोड़ा नीचे होती हैं, इनमें पानी सीधे नहीं पड़ना चाहिए। प्रोफाइल लाइट जब लगती है तो उसके आगे का जो एक्रेलिक कवर है वो एक तरह की प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर देता है। और दूसरा, टाइलों में इसका सीधा रिफ्लेक्शन भी नहीं दिखता, थोड़ा सा समर्ज हो जाता है रिफ्लेक्शन। तो ये वो दो जगह हैं जहाँ पर निशेस निकलती है अधिकतर bathroom में, वहाँ पर आप इस तरह की इनविजिबल लाइट को ऐड करवा सकते हैं। इसके अलावा भी कई सारी जगह होती है जहाँ पर आप निशेस निकलवा सकते हैं। अगर आपने निकलवाई है या निकलवाने का सोच रहे हैं तो ज़रूर निकलवाइए, बस उसके अंदर एक लाइट ऐड ज़रूर कर देना। चौथी जगह वो होती है जो अधिकतर छोटे bathroom में देखने को मिलती है। छोटे bathroom में जो वैनिटी होती है वो वॉल हंग होती है और या फिर उसको फ्लोटिंग वैनिटी भी कहा जाता है, जो नीचे फ्लोरिंग से काफ़ी ऊपर होती है। अब जब वो ऊपर होती है तो नीचे की तरफ जो स्पेस होता है वहाँ पे एक नीश काट के, वहाँ एक झिरी काट कर हम वहाँ पे एक प्रोफाइल लाइट लगा देते हैं ताकि नीचे की तरफ रिफ्लेक्शन बने, जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। और जब वो लाइट जलती है और नीचे की तरफ लाइट पड़ती है तो देखने में bathroom बहुत खूबसूरत लगता है। और सबसे कमाल की बात है, आपका bathroom थोड़ा सा बड़ा लगने लगता है क्योंकि आपका फ्लोर थोड़ा और ज़्यादा जगमगा जाता है। पांचवी और आखिरी जगह जहां पर आप इस तरह की इनविजिबल लाइट का ऐड कर सकते हैं वो है ये जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो। अब इसको अगर आप कोव समझ रहे हैं तो ये कोव नहीं है, कोव bathroom में देनी भी नहीं चाहिए वरना वह गंदगी जमती है। आपको करना कुछ नहीं है, bathroom में कोई एक दीवार होगी जो आपने हाईलाइट करवाई होगी टाइल्स के जरिए, उसके ऊपर जब आपने फॉल सीलिंग करवाई हो तो अगर आपने पूरी फॉल सीलिंग करवाई है छः लेवल की यानी छः इंच डाउन की, उस तरफ एक हल्की सी नीश बनवा दीजिए और उसको सिर्फ तीन इंच डाउन करवाइए, यानी एक गड्ढा सा बन गया। अब उस गड्ढे में लगवा दीजिए लाइट। जब वो लाइट जलेगी, और लाइट थोड़ी बढ़िया वाली लगवाना, थोड़ी ज़्यादा लाइट वाली, जब वो जलेगी तो आपकी जो हाईलाइटेड वॉल है उसके ऊपर इस तरह से रोशनी गिरेगी जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, और देखने में bathroom बहुत शानदार लगेगा। हालांकि तभी करिएगा अगर आपने कोई एक वॉल को हाईलाइट करवाया, अगर सारी टाइलें सेम है तो ये करने की कोई जरूरत नहीं है। अब चलिए आप इनविजिबल लाइट की पोजीशनिंग भी समझ गए। अब देखते हैं उसमें क्या कलर लेना चाहिए।
अगर आपने जनरल लाइटिंग में मेरी रिकमेंडेशन मानी है और वहाँ पर आपने नेचुरल वाइट लाइट का इस्तेमाल किया है तो इनविजिबल लाइट आपको हमेशा वार्म वाइट कलर की लेनी चाहिए, यानी एक कॉम्बिनेशन बन जाएगा नेचुरल वाइट लाइट का और वार्म वाइट लाइट का, जो देखने में बहुत प्यारा लगेगा। इसी के साथ इनविजिबल लाइट का भी काम हो गया खत्म। अब आते हैं अपनी आखिरी लाइटिंग पर, जिनको हम कहते हैं डेकोरेटिव लाइटिंग। डेकोरेटिव लाइटिंग के लिए आपको चलना होगा वहां पर जहां पर आपने लगवाया wash basin. अब wash basin के आगे हम शीशा तो लगवाते ही हैं। अब वहां पर हम एक बहुत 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 बड़ी गलती ये करते हैं, वो गलती सिर्फ आप नहीं, इनफैक्ट कई interior designer भी कर देते हैं कि मिरर के ऊपर दे देते हैं लाइट, जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, या हो सकता है जैसे आपके bathroom में ऑलरेडी हो। अब वहां पर हम लाइट देते हैं ये सोच के भाई वो हमारे मुंह में पड़ेगी, हमारा मुंह अच्छा दिखेगा, हम ज़्यादा अच्छे से चीज़ें कर पाएंगे, यानी मेकअप या शेव कुछ करना हो, लेकिन वहीं पर सारा काम हो जाता है ख़राब। अब वो क्यों होता है वो मैं आपको ऐसे नहीं बताऊंगा, आपको एक डेमो देके बताता हूँ। अब देखिए, ये मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ तो मैंने अपने सामने दो लाइट रखी हुई है, इस तरफ इस तरफ, दोनों बिल्कुल मेरे मुंह के सामने है ताकि मेरे मुंह पर कोई परछाई ना बने, बिल्कुल सामने से लाइट आए और मैं कैमरे में बिल्कुल क्लियर दिख सकूँ। अब इसमें थोड़ा सा चेंज करते हैं। ये मैंने उठाई एक लाइट और इसको रख लिया अपने सर के ऊपर। अब अगर आप देख पा रहे होंगे तो मेरी नाक के नीचे एक परछाई बन गई होगी, मेरी होंठ के नीचे एक परछाई बन गई होगी, मेरे चश्मे और आंखों के नीचे परछाई बन गई होगी, और अगर मेरे ऊपर पिंपल्स ज़्यादा होते तो उनके नीचे भी परछाई बन जाती। तो आपने देखा सामने के बजाय ऊपर रखने से मेरे मुंह में क्या परछाई बनी है। अगर मैं पूरी तरह इसको ऊपर भी ना रखूं, थोड़ा भी आगे रखूं, तब भी मेरे मुंह में परछाई बनेगी, कम बनेगी लेकिन फिर भी परछाई बनेगी। चलो ये देखिए, ये मैंने अब बस सामने ऊपर की तरफ रखा है, फिर भी मेरे मुंह में परछाइयाँ आने लग गई हैं। यही होती है सबसे बड़ी गलती। आप लोगों के bathroom में भी कुछ ऐसे ही होता है, मिरर के ऊपर हम लगा देते हैं एक लाइट, लाइट हमारे मुंह पर ऊपर की तरफ से रोशनी मारती है और हमारे नीचे आने लगती हैं परछाइयाँ। इन परछाइयों की दिक्कत ये होती है कि अगर हम कोई बारीकी वाला काम करना चाह रहे हैं, यानी मेकअप करना चाह रहे हैं, शेव करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए सही नहीं होती, प्लस हमें थोड़ा सा ज़्यादा गंदा दिखाती हैं। इसलिए हमेशा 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 अपने बिल्कुल फेस लेवल के सामने की तरफ लाइट रखिए, यानी मिरर के इधर और इधर बिल्कुल सेम वाट की लाइट रखिए, ताकि दोनों तरफ से बिल्कुल बराबर रोशनी आपके मुंह पर आए और मुंह के दोनों तरफ आए। ये चीज़ डेकोरेटिव लाइटिंग में करने के तीन तरीके हैं। सबसे पहला और सबसे लग्जरी वाला तरीका है, अगर आप अपनी फॉल सीलिंग इस तरह से ये लैंप्स लटकाएंगे, जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, ये लैंप्स राइट और लेफ्ट दोनों की तरफ लटकेंगे, लटकेंगे आई लेवल तक, और आपके मुंह पर जब ये रोशनी मारेंगे तो आपका मुंह कहीं ज़्यादा अच्छा दिखेगा और जितनी बारीकियां आपके फेस में वो सारी दिखेंगे मिरर में बहुत आराम से। और अगर आपने ये चीज़ अपने bathroom में कर दी तो आपका bathroom बहुत ही फाइव स्टार टाइप का लगने लगेगा। लेकिन बस एक दिक्कत है, अगर आप अपनी छत से लैंप लटकाते हैं तो आपका bathroom उसके लिए ज़रूरी है कि बड़ा हो, यानी आपकी मिरर वाली दीवार से आपके पीछे वाली दीवार मैं रिकमेंड करता हूँ कम से कम आठ फुट की हो, तभी आप इस तरीके पर जाएं। तो अगर आठ फुट या उसके ज़्यादा है तो आप इस तरीके पर जा सकते हैं, लेकिन अगर उससे कम है तो क्या करें?
अगर आपकी मिरर वाली दीवार से पीछे वाली दीवार पाँच से आठ फीट के बीच में है तो आपको इस तरह की हैंगिंग लैंप्स या पेंडेंट लैंप्स नहीं लेने हैं। आपको लेने हैं वॉल लैंप्स, जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। एक मिरर के इस तरफ आएगा, एक इस तरफ आएगा, दोनों वॉल में फिक्स हो जाएंगे और दोनों बराबर रोशनी आपके मुंह पे मारेंगे। ये देखने में भी अच्छे लगेंगे, प्लस इनके लिए जगह भी ज्यादा नहीं चाहिए। लेकिन अगर आपका bathroom बहुत ही छोटा है तो आपको इस तरह के लैंप्स के साथ भी नहीं जाना चाहिए। फिर आपको जाना चाहिए एलईडी मिरर के साथ, जो आजकल मार्केट में बहुत चल रहे हैं, जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इन मिरर्स में अंदर की तरफ एक एलईडी लगी होती है। जब उसे जलाते हैं तो मिरर की जो बॉर्डर्स हैं या वहाँ जो भी design है वो जलने लगता है और आपके मुंह पे सारी रोशनी आती है। आप इसका इस्तेमाल भी वहाँ कर सकते हैं। अब जाहिर सी बात है, अगर आपका bathroom बड़ा है तो भी आप एलईडी मिरर का इस्तेमाल तो कर ही सकते हो। ऐसा कोई रूल नहीं है कि आपको ये हुआ है तो यही करना है। फिर भी मैंने आपको एक जनरल गाइडलाइन दे दी है कि कितना बड़ा होना चाहिए तब आप पेंडेंट लाइट लें, कितना बड़ा होना चाहिए जब आप वॉल लैंप्स लें, और कितना बड़ा कम से कम होना चाहिए या कितना छोटा होना चाहिए जब आप मिरर के आसपास वाली लाइट लें, यानी एलईडी मिरर लें। अब इसी के साथ bathroom में जो भी लाइटिंग होनी थी वो सारी हुई कंप्लीट। अब आपको bathroom को लग्जरी कैसे बनाना है लाइटिंग के दम पर, ये आपको अच्छे से पता है। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद भी आई होगी, प्लस समझ भी आई होगी। फिर भी ऐसा हो सकता है कि कोई चीज़ मुझसे छूट गई है या मैं आपको ठीक से नहीं समझा पाया और आपके मन में अभी भी कोई शंका, कोई डाउट रह गया है, तो उसके लिए प्लीज़ नीचे कमेंट करिए। कमेंट में अपना सवाल पूछिए और मैं उनका जवाब वहाँ ज़रूर दूंगा। और कमेंट करने से पहले हिचकिएगा बिल्कुल मत, क्योंकि आपका एक सवाल कई हज़ार लोगों का और सवाल हो सकता है, यानी आपके एक सवाल पूछने से कई लोगों का भला हो सकता है, उनको भी अपना आंसर मिल सकता है। और अगर आपको मेरा काम पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। आपके लिए एक सेकंड का टाइम है, लेकिन ये एक सेकंड मेरे लिए एक वैलिडेशन होता है कि मेरा काम बिल्कुल ठीक जा रहा है और मुझे इस तरह की वीडियोस और बनाती रहनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप अपना घर interior design करवाना चाहते हो तो हम आपकी मदद उसमें कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखा है, व्हाट्सएप का लिंक है, उस पर बस क्लिक करो, आपकी बात सीधे हमारी टीम से होगी और हमारी टीम आपका पूरा घर बहुत ही शानदार तरीके से design करके दे सकती है, वो भी सबसे बजटेड वे में। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। अब मिलेंगे अगली वीडियो में एक अच्छे नए टॉपिक के साथ, जहां मैं आपको सारी जानकारी दूंगा बड़े ही कम समय में और बड़े ही आसान भाषा में। तब तक के लिए गुड बाय।